वेल्कम बैक आपके लिए लेकर आए हुए एक नहीं कवीथा जो आपने कलुचिकल प्रेशन दे दिया था आपको समझा भी दिया था आज हम लेकर आ रहे हैं एक नया सुन्दर साइदम क्यूट सा बढ़िया सा कवीथा आपको इसको पढ़ना भी है और देखना भी है तो आ किती रात उजाला आया सूरज नया सवी राल आया मौल रहे के अभी रात हो गया ना और रात खत्म ओटे ही अब सुबह वो गया सुबह हो गया सुबह और सुरज भी ऋगया है 105 जोब हैं जोगाल भी आपने जगए उसे प्रेव Σीन की बोल नुए मैंकि अपने यार्था में पेणे बाथाए के और नया सवेरा लाया अब बोल रहें कि धीव धूप जो है वो धीरे-धीरे से खत्म होने रगा है यानि कि धूप के जाने कर समय हो गया है और थोड़ा-थोड़ा से मट्थी छाया आने लगा है सूरज फिर से और एक नया सवेरा लाया है हरी धूप पर ओस चमकती फूलों से मो मतब देखने में लाओ मालों कि वहां से मोती जहर रहे है फिर बोल रहे है गीत नया चुरिया नहीं गाया है सूरज नया सवेरा लाया जैसे ही सूरज नया सवेरा लाता है न चुरिया क्या करते है वह गाना गाना शुरू कर देती है ठीक समझाया यानि कि हर रात के बाद ह अन्देरे के बाद उजाला जरूर हमारे जिवन में आता है, हर अन्देरे के बाद उजाला आता है, हर उजाला के बाद अन्देरा आता है, यानि कि हमेशा अपने मन में आंस पनाय रखना चाहिए, उमीद रखना चाहिए, जैसे कि आज परनाविक सिच्वेशन है, हम अपने जरूर करेंगे यानकि हमें कभी मायुस नहीं होना चाहिए हमें यह ध्यान में जरूर आएगा और सुभाह आजल और नए सुबह के जब ने को उजकर जीवनम्म तो इस पुरी कविरा में कविता में कभी ने प्राक्टितिक दिश्यों को हमारे सामने वर्णम किया है और जो कभी है वो है राम गोपल शर्मा दिनेश आपको मैं फिर से एक बाप पढ़के सुनाते हूं नया सवेरा, बीती रात उजाला आया सूरज नया सवेरा लाया, चहेके पंची महेके बेले, आओ साती हम सब खेले, निकली धूप समकती छाया सूरज नया सवेरा लाया, हरी धूप ओस चमकती, फूलों से हैं मोती जर्ती, गीत नया पंचिरिया ने गाया, सूरज नया सवेर बहुत अच्छा लगना बहुत सुन्दर कभीता है तो आपको इसको घर में पढ़ना है बाइब बाइब